A very good afternoon, everyone. I am Dr. Mayank Arora, Consultant Physician, Manipal Hospital, Ghaziabad. Today we'll be talking about hypertension and its complications, अर्थात ब्लड प्रेशर और उससे होने वाली समस्याओं के बारे में आज हम रूबरू होंगे। सबसे पहले बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर यानी hypertension कहते किसे हैं? आपने सुना होगा कि ब्लड प्रेशर 140 बाई 90 है, 160 बाई 80 है, ये क्या है? ब्लड प्रेशर के दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर, एक डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर। ऊपर वाले कंपोनेंट को हम सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं और नीचे वाली रीडिंग को डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं। ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ क्या है? अगर मरीज का ब्लड प्रेशर 140 बाई 90 से ऊपर हो, यानी सिस्टोलिक 140 से ऊपर और डायस्टोलिक 90 से ऊपर, तो ऐसे मरीज को हम कहते हैं कि उसे ब्लड प्रेशर की समस्या हो गई है, यानी hypertension हो गया है। लेकिन यह एक बार की रीडिंग से नहीं होता। ऐसी कम से कम तीन रीडिंग अलग-अलग टाइम पे जो रिकॉर्डेड हों उसे हम बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर कहेंगे, अगर ऐसी तीन में से दो रीडिंग बढ़ी हुई आए। अब ये होता क्यों है? कभी-कभी ब्लड प्रेशर का कोई कारण नहीं होता बढ़ने का, और कभी-कभी कुछ कारण होते हैं जो हमारे लाइफस्टाइल से रिलेटेड होते हैं, और कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जिसमें ब्लड प्रेशर बढ़ता है। अब हमारे लाइफस्टाइल से रिलेटेड क्या कारण है? एक्सेसिव salt intake, नमक का ज्यादा सेवन करना एक, smoking, सिगरेट बीड़ी पीना, धूम्रपान करना यानी तीसरा कारण, अल्कोहल का सेवन यानी शराब का सेवन करना चौथा कारण, एक्सरसाइज ना करना, कम सोना, सात से आठ घंटे से कम नींद लेना, मोटापा, मोटापा अपने आप में एक बहुत बड़ा कारण है जिसे obesity कहते हैं या ओवरवेट होना। इसके अलावा lack of sleep and stress, या परिवार में किसी सदस्य को, माता-पिता या भाई-बहन को ब्लड प्रेशर की समस्या होना, खासतौर पे माता-पिता, तो ऐसे में चांसेस हैं कि सामने वाले इंसान को भी, उनके बच्चे को भी ब्लड प्रेशर होने की समस्या हो सकती है। जो मैंने बीमारियों का जिक्र करा, कुछ ऐसी बीमारियां हैं जिनमें ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ पाया जाता है, यानी hypertension की समस्या मिलती है, जैसे थायराइड डिसऑर्डर्स, जैसे एंडोक्राइन डिसऑर्डर्स यानी हार्मोनल डिसऑर्डर जैसे फियोक्रोमोसाइटोमा, कुशिंग सिंड्रोम। कुछ ऐसी दवाइयों से भी ब्लड प्रेशर बढ़ता है, यानी दर्द की दवाइयां लेने से, स्टेरॉयड लेने से, कुछ ड्रग्स जैसे रिक्रिएशनल ड्रग्स के लिए कोकेन या ड्रग्स का सेवन करना, इसके अलावा ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स, इसके अलावा कुछ एंटीसाइकेट्रिक यानी सोच वाली दवाओं से भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। इसके अलावा किडनी की बीमारी में भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, जैसे पॉलीसिस्टिक किडनी डिजीज या क्रॉनिक किडनी डिजीज। अगर पुरानी किडनी की समस्या बीमारी हो गई है तो ऐसे में ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ पाया जा सकता है।
अब अगर मरीज का ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है तो आपको क्या करना है? ब्लड प्रेशर का इलाज दो तरीके से होता है और दोनों ही तरीके, दोनों ही कंपोनेंट इंपॉर्टेंट हैं ब्लड प्रेशर के मैनेजमेंट के लिए, जिसमें एक है नॉन फार्माकोलॉजिकल कंपोनेंट और एक है फार्माकोलॉजिकल कंपोनेंट। फार्माकोलॉजिकल कंपोनेंट है जो डॉक्टर आपको दवाइयों से ट्रीट करेगा और नॉन फार्माकोलॉजिकल कंपोनेंट है जैसे अगर आप ऐसी दर्द की दवाइयाँ ले रहे हैं या स्टेरॉयड का इंटेक कर रहे हैं या ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स ले रहे हैं, इनका सेवन ना करना। इसके अलावा कुछ चीज, ऐसी चीज़ें हैं जैसे लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन। लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन में हमारे क्या आता है, thirty to forty five minutes of exercise every day, हर रोज़ व्यायाम करना 30 से 45 मिनट का, अपनी सेहत अनुसार अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने पर। इसके अलावा नमक का सेवन कम करना, less than five grams of salt per day. 5 gram नमक एक हमारे जो घर का खाने का चम्मच का खाने की चम्मच है वो 5 ग्राम की होती है, उसका लेवल फुल, उससे कम में पूरे दिन का मरीज का खाना होना चाहिए। इसके अलावा फ्रूट्स का सेवन करना। इसके अलावा seven to eight hours of proper sleep, मोटापा, वजन कम करना जो सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। 5 से 20 M M H G, five to twenty M M of blood pressure मरीज का कम हो जाएगा अगर वो 9 के जी वेट लॉस करेगा। इसके अलावा रात को पूरी नींद लेना 7 से 8 घंटे की, और सबसे ज़रूरी चीज़ सिगरेट और शराब का सेवन ना करना, प्रोसेस्ड और प्रिजर्व्ड फूड ना खाना जिनमें नमक की मात्रा ज़्यादा होती है। अब सबसे ज़रूरी बात, ब्लड प्रेशर बढ़ने से हमें क्या-क्या समस्याएं हो सकती हैं, हमें ब्लड प्रेशर से डरना क्यों है? ब्लड प्रेशर से इसलिए डरना है क्योंकि उससे कुछ गंभीर और जानलेवा स्थिति पैदा हो सकती है, जैसे सबसे ज़रूरी हार्ट अटैक आपने सुना होगा, जिसे हमारी भाषा में मायोकार्डियल इन्फार्क्शन कहते हैं, कॉर्नरी हार्ट डिजीज यानी दिल की समस्याएं, दिल की बीमारी होना, ये बढ़े ब्लड प्रेशर से हो सकती हैं। किडनी की बीमारियां, किडनी फेल होना बढ़े ब्लड प्रेशर से हो सकता है और बैठे हुए किडनी में भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। हाइपरटेंसिव एनकेफेलोपैथी, बहुत ज़्यादा बढ़े ब्लड प्रेशर से अचानक से बेहोशी आना। फिर इसके अलावा जो और परेशानी हो सकती है वो है दिमाग की नस फटना या दिमाग की नस में क्लॉट जमना, जिसे हमारी भाषा में स्ट्रोक कहते हैं और आम आदमी से फालिज के नाम से जानता है। यह भी एक बढ़े ब्लड प्रेशर की ही समस्या है जिस पे हमने विशेष ध्यान देना है। इसके अलावा महाधमनी का बढ़ना यानी अयोटिक एन्यूरिज्म या उसका फटना, महाधमनी का बढ़ना और उसका फट जाना, यह भी एक जानलेवा स्थिति बना सकती है, इसलिए हमें बढ़े हुए ब्लड प्रेशर पे ध्यान देना है। और आखिर में एक और परेशानी, आंखों के पर्दे पे खून का आना और रोश-, आंखों की रोशनी जाना, यह भी एक बढ़े हुए ब्लड प्रेशर से होने वाली समस्या है जिसे हमारी भाषा में हाइपरटेंसिव रेटिनोपैथी कहते हैं। तो अगर हमारे मरीज का ब्लड प्रेशर घर में उसने रिकॉर्ड करा और बढ़ा हुआ पाया जाता है तो ऐसी सिचुएशन में उसे अपने करीबी फिजिशियन या कार्डियोलॉजिस्ट पे जाना है और इसका इलाज लेना है। धन्यवाद।